हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सुपरवाइज़र के पदों पर आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के Notification और ऑफलाइन आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भी जारी कर दिए गए हैं। आप सभी को कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। कौन सा डिपार्टमेंट है, कितनी नंबर वैकेंसी है, कौन कौन सी पोस्टें हैं, कौन कौन आवेदन करेगा, कब से लेकर कब तक आवेदन चलेंगे, यहाँ पे सैलरी आपकी क्या रहेगी, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। कुछ जानकारी आपको अभी हम दे देते हैं। नाइपर की तरफ से आपकी वैकेंसीज हैं, इसके अंदर आपको सुपरवाइजर और एई के पदों पर भर्तियों के Notification देखने को मिलेंगे, जिसके लिए ten twelfth graduate pass candidate आसानी से आवेदन कर पाएंगे। चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार रुपये तक की सैलरी मेंशन करी गई है Notification में, और अठारह से लेकर चालीस साल का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएगा। वैकेंसीज आ चुकी हैं, ऑल इंडिया लेवल की जॉब है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करने वाले हैं। दोस्तों, आगे बढ़े उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप भी सुपरवाइजर या एई के पदों पर सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल Notification को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। आइए चलते हैं आज के अपने मेन टॉपिक और ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, Notification डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग यहाँ पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दिया जाएगा, तो क्लिक करके इस पेज पे आप आएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ से नीचे आना, देख सकते हैं नाइपर यानी National Institute of Pharmaceutical Education and Research Department की तरफ से आपको वैकेंसी मिलेंगी 2024 के लिए। अधिक जानकारी के लिए W W W dot Nokari Khabar dot com की वेबसाइट पे आएंगे, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अप्लाई ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, जिसके अंदर एप्लीकेशन फीस आप लोग देख सकते हैं। अनरिजर्व कैंडिडेट को यहाँ पे वन थाउजेंड पे करना होगा, बाकी सभी कैटेगरी के कैंडिडेट बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। आपकी जो एज है वो कम से कम अठारह और अधिक से अधिक चालीस साल की होनी चाहिए। इसके अलावा नाइपर के रूल के हिसाब से आपको छूट भी दिया जाएगा। वेरियस नंबर ऑफ पोस्टें हैं जहां पे आपको दो तरह की वैकेंसी मिलेंगी। पहली तो आपको सुपरवाइजर की पोस्टें मिलेंगी, दूसरा आपको असिस्टेंट इंजीनियर यानी कि एई के पदों पर भर्तियां देखने को मिलेंगी। Ten twelfth graduate pass candidate यहाँ पे आवेदन करेंगे, ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन करेंगे, साथ ही साथ यहाँ पर मेल एंड फीमेल दोनों आवेदन करेंगे। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो अलग अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बेसिस पे यहाँ पे नौकरियां ऐड करी गई हैं। क्लिक here की बटन पे क्लिक करके आप लोग इसके बारे में जानकारी को देख सकते हैं। बात करते हैं हम सैलरी के बारे में, तो आपको यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये।
सभी पोस्टों के लिए दिया जाएगा। सिलेक्शन आपका यहाँ पर रिटन एग्जाम और स्किल टेस्ट के बेसिस पे होने वाला है। साथ ही साथ आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा। कैसे आप लोग आवेदन करेंगे इसके बारे में जानकारी है। बाकी मैं एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के प्रोसेस के बारे में आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। जैसे ही आप लोग यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म करके लिंक मिलेगा और एक डाउनलोड Notification करके आपको क्लिक करके बटन पर क्लिक करना होगा। तो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा पहले Notification ओपन हो चुका है। Notification यानी कि नाइपर की तरफ से देख सकते हैं, National Institute of Pharmaceutical Education and Research. यहाँ से अगर आप नीचे आते हैं तो सबसे पहले हिंदी में तीनों पोस्टों के बारे में, इनकी सैलरी के बारे में, श्रेणी के बारे में और उम्र के बारे में जानकारी दी गई है। मैं इंग्लिश के अंदर आपको दिखाता हूँ। असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्टें हैं, चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ का वेतन है। चालीस साल तक के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे। अगली पोस्ट है टेक्निकल सुपरवाइजर ग्रेड सेकंड की या साइंटिस्ट ग्रेड सेकंड की, तो आपको यहाँ पर भी चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये की सैलरी मिलेगी। एज यहाँ पे सेम रहेगी। आखिरी पोस्ट है स्टेनोग्राफर ग्रेड बी की, यहाँ पे भी चालीस साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे और सैलरी चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ की रहने वाली है। सभी का एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे बताया गया, यानी कि योग्यता। उसके बाद आवेदन करने के लिए आपका इंडियन नेशनलिटी यानी कि भारत के नागरिक होना कंपलसरी है। इसके बाद यहाँ से और नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे सीधी भर्ती के तहत बताया गया है कि आपकी यहाँ पे वैकेंसियाँ जो है तो आ चुकी हैं। सिलेक्शन कैसे होगा इसके बारे में भी यहीं पे आपको जानकारी मिलेगी। ये आठ पेजों का Notification है, इसके अंदर आपको एक ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया गया है। आइए उसको भी ओपन करके देखते हैं। तो अभी हमारा ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी ओपन हो रहा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नाइपर रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन फॉर्म है, इसी को आपको फिल करना होगा। देख सकते हैं application for non teaching post, यहाँ पे आपको अपनी पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो लगानी होगी। यहाँ पे आपको कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करें उसके बारे में, जो फीस पेमेंट करेंगे उसके बारे में डेट बताएंगे, name of the applicant, right tick करेंगे। यहाँ पे जो भी है, मैरिड है, सिंगल है, मेल है, फीमेल है, उसके बारे में, फादर्स नेम या हस्बैंड नेम आप लोग क्या ऐड कर रहे हैं उसके बारे में। इसके बाद अपना यहाँ पे एड्रेस डालेंगे, करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों डालना है। इसके अंदर मांगी गई और भी जानकारी देंगे और इसको दिए गए एड्रेस पे आपको सेंड करना होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।